हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Tendocare Tablet के बारे में, जो कि इसका इस्तेमाल खास तौर पे जॉइंट्स पेन और त्वचा से जुड़ी समस्याओं के लिए, इसके साथ ही साथ ऑस्टियोपोरोसिस जैसी शिकायतों में इसे खास तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Tendocare Tablet के बारे में, इसमें कॉम्बिनेशन क्या है और जो जो कॉम्बिनेशन है उन कॉम्बिनेशनों का क्या वर्क है, कौन कौन से पर्पज़ में इस्तेमाल करते हैं, इसके इस्तेमाल से क्या फ़ायदा है, नुकसान क्या है, डोज क्या है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Tendocare Tablet, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से मिल जाता है। यह पंद्रह टैबलेट की पैकिंग में आती है, तीन सौ पाँच से तीन सौ दस रुपये की प्राइस में आपको बहुत ही आसानी से यह अवेलेबल हो जाता है और इसकी प्राइस फ्लक्चुएट होती रहती है, कम ज़्यादा होता रहता है। यह फार्मेड कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है। यह हमने बात किया Tendocare Tablet के बारे में। अब हम बात करते हैं इसमें क्या क्या कॉम्बिनेशन है। इसमें सारे कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छे हैं और एक दूसरे से रिलेटेड हैं, जो कि कॉम्बिनेशन के रूप में काफ़ी अच्छा वर्क करते हैं, जैसे कि vitamin C, chondroitin sulphate, sodium hyaluronate, collagen peptide. अब बात करते हैं इन सभी का क्या क्या वर्क है। तो आपको हर एक टैबलेट में कोलेजन दो सौ एम जी मिल जाता है, जो कि इसका खास तौर पे इस्तेमाल लिगामेंट्स और स्किन मसल्स को इम्प्रूव करने के लिए, कोलेजन की कमी को दूर करने के लिए इसे खास तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। कोलेजन जो कि हमारी बॉडी के लिए मोस्ट अबंडेंट प्रोटीन में से माना जाता है और ये काफ़ी ज़रूरतमंद प्रोटीन्स में से एक है। इसकी कमी होने के कारण हड्डियों में कमजोरी आने लगता है। इसके साथ ही साथ जॉइंट्स में काफ़ी सारी की प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती हैं, तो यह उनको सॉल्व करने का काम करता है, लिगामेंट्स को मजबूत करता है, स्किन से जुड़ी समस्याओं को दूर करता है। इसके साथ ही साथ मसल्स को स्ट्रॉन्ग करने में भी काफ़ी फायदेमंद होता है। बात करें कोलेजन पेप्टाइड्स का कौन कौन से पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है, तो यह त्वचा को इम्प्रूव करने का काम करता है। इसके अलावा यह जॉइंट्स पेन में काफ़ी फायदेमंद होता है। ऑस्टियोपोरोसिस के पर्पज़ में इसे काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। कोलेजन जो कि एक तरह रबड़ की तरह काम करता है, जो कि मांसपेशियों को मजबूत रखने का काम करता है हमारे जॉइंट्स के। इसके साथ ही साथ यह ऑस्टियोपोरोसिस जैसे चांसेस को कम करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ ही साथ यह सूजन और दर्द को भी कम करने में काफ़ी फायदेमंद होता है। जो भी फ्रैक्चर्स बोन्स होते हैं उनको यह बहुत जल्दी हील करने में, बहुत जल्दी इम्प्रूव करने में, रिकवरी करने में मदद करता है। इसके साथ ही साथ यह मसल्स मास को भी बूस्ट करने में काफ़ी फायदेमंद होता है। इसके साथ ही साथ कोलेजन जो कि हमारी हार्ट पेशेंट्स के लिए भी काफ़ी फायदेमंद होता है, हार्ट के हेल्थ के लिए काफ़ी यूजफुल होता है। इसके साथ ही साथ यह हेयर, नेल्स, नर्वस सिस्टम, इसके अलावा वजन को लूज करने में भी काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है कोलेजन पेप्टाइड्स का। इसे खास तौर पे इन सभी पर्पज़ों में इसे इस्तेमाल करते हैं। खास तौर पे इसे पर हड्डियों से जुड़ी शिकायतों के लिए काफ़ी अच्छा वर्क करता है और त्वचा से जुड़ी समस्याओं के लिए। अब अगला कॉम्बिनेशन की बात करते हैं sodium hyaluronate, जो कि यह दवा जॉइंट से जुड़ी समस्याओं के लिए, हड्डियों से जुड़ी समस्याओं के लिए काफ़ी फायदेमंद है। तो यह sodium hyaluronate जो कि एक तरह का फ्लूइड होता है, जो हमारी बॉडी के जॉइंट्स जो भी होते हैं वहाँ पे यह लुब्रिकेंट की तरह काम करता है, जो कि इसकी कमी होने के कारण घुटनों में, कोहनियों में रगड़ जैसी महसूस होती है, कड़कड़ की आवाज़ आती है, इस तरह की पर्पज देखने को, प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो यह उन सभी पर्पजों में फ्लूइड की तरह, लुब्रिकेंट की तरह काम करता है। यह उनको ड्राइनेस से दूर रखने में मदद करता है। अब अगला कॉम्बिनेशन की बात करें chondroitin sulfate, जो कि कार्टिलेज के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है, या रेजिस्टेंस को बढ़ाने में काफ़ी फायदेमंद होता है। जो भी हमारे बोन्स पे या हड्डियों की कमजोरी आ जाती है तो उस पर्पज़ में यह हड्डियों की मजबूती करने में काफ़ी फायदेमंद होता है। इसे खास तौर पे ऑस्टियोपोरोसिस जैसे पर्पज़ में इसे इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ यह फिजिकली ग्रोथ करने में भी मदद करता है बोन्स को। अब बात करते हैं अगला कॉम्बिनेशन जो कि विटामिन सी है, जो कि विटामिन सी भी काफ़ी हमारी बॉडी के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। इसे खास तौर पे भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होती हैं, जो भी हमारी बॉडी में टॉक्सिक होते हैं उनको यह बाहर निकालने का काम करता है। इसके साथ ही साथ यह त्वचा से जुड़ी सभी तरह के रोगों को खत्म करता है। तो यह इन सभी पर्पजों में काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। इसके साथ ही साथ यह किसी भी तरह का क्रोनिक डिसीज होता है, पुराना से पुराना रोग होता है, तो उनको यह खत्म करने का काम करता है। इसके साथ ही साथ हाई ब्लड प्रेशर को भी नॉर्मल करने में मदद करता है। हार्ट डिसीज में काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है विटामिन सी का। आयरन की डेफिशिएंसी में भी काफ़ी फायदेमंद होता है। तो यह ओवरऑल इन चारों का, यह सभी का यह वर्क है। आपको सोडियम हाइलोरोनेट जो कि हर एक टैबलेट में चालीस एम जी मिल जाता है, chondroitin sulfate जो कि तीस एम जी मिल जाती है और विटामिन सी जो कि साढ़े बारह एम जी, बारह पॉइंट पाँच एम जी आपको हर टैबलेट में इसमें मिल जाती है। तो इन सभी कॉम्बिनेशनों का ये काफ़ी अच्छा अच्छा वर्क है। इन सभी पर्पजों में इसे इस्तेमाल किया जाता है। डोज की बात करें तो नॉर्मली आप इसे दिन में एक ही बार इस्तेमाल करें, रात को सोते वक्त गुनगुने पानी के साथ आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। यह आपकी डिपेंड करती है आपकी किस पर्पज में लेना चाहते हैं और यह मेडिसिन का इस्तेमाल डॉक्टर की देख रेख में करें तो काफ़ी फायदेमंद होगा। किसे नहीं लेना है, अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, अगर आपको किसी भी तरह क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में आपको कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है तो उस पर्पज में आप डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही इस्तेमाल करें। यह डॉक्टर की रेख देख करने में देख रेख में इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। नुकसान की बात करें तो किसी भी तरह कोई नुकसान नहीं है। अगर आपको सूट नहीं करता है तो नॉर्मल स्टेज पे वॉमिटिंग, सर में दर्द, कब्ज जैसी प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती है। तो यह इन सभी पर्पजों में इसे इस्तेमाल किया जाता है। तो यही था Tendocare Tablet के बारे में जानकारी। अगर आपको ये वीडियो और यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको ये वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.